Welcome to DC Teachers Academy. आज हम बात करने वाले हैं समास के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम UPTET की क्विक रिवीजन सीरीज चला रहे हैं यहाँ पर, तो आज मैंने हिंदी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं और टॉपिक है समास। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, चतुरानन में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है कर्मधारय समास, ऑप्शन बी है द्विगु समास, ऑप्शन सी है बहुव्रीहि, ऑप्शन डी है तत्पुरुष। तो चतुरानन का जब हम समास विग्रह करेंगे तो क्या मिलेगा हमें? चार है आनंद जिसके, वह है ब्रह्मा, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। माता पिता में समास बताइए। ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है द्वंद्व समास, ऑप्शन सी है अव्ययीभाव, ऑप्शन डी है बहुव्रीहि। तो माता पिता, माता पिता में पहले तो हम ये देखेंगे इसमें बीच में क्या आ रहा है, योजक चिन्ह, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, हाइफन। तो योजक चिन्ह जो यहाँ आ जाता है वहाँ कौन सा समास होता है, द्वंद्व समास। तो ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। सप्तऋषि में समास है। ऑप्शन ए है अव्ययीभाव, ऑप्शन बी है द्विगु समास और ऑप्शन सी है बहुव्रीहि, ऑप्शन डी क्या है, कर्मधारय। तो सप्तऋषि, सप्तऋषि का विग्रह करेंगे तो क्या होगा, सात ऋषियों का समूह। कौन सा समास हो जाएगा इसमें, द्विगु समास। जहाँ सात आ जाए यानी संख्यावाची जो विशेषण आ जाते हैं, पहला पद होता है जिनमें संख्यावाची विशेषण, वो कौन सा समास होता है, द्विगु समास। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। किस शब्द में अव्ययीभाव समास है? ऑप्शन ए है यथा यथावसर, ऑप्शन बी है चक्रपाणि, ऑप्शन सी है चौराहा, ऑप्शन डी है नीलकमल। तो अव्ययीभाव समास की पहचान क्या होती है? जिस समास में पहला पद, पूर्व पद जो होता है वो प्रधान होता है और इसके लिए पहचान के लिए कुछ शब्द होते हैं, जैसे कि प्रति आ जाए, यथा आ जाए, भर आ जाए या फिर अनु आ जाए, इस तरह के शब्द आ जाते हैं तो उनमें कौन सा समास होता है, अव्ययीभाव समास। तो इसमें पहले ऑप्शन में हम देख, देख रहे हैं इसमें आ रहा है यथावसर, तो यहाँ पर कौन सा समास हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
इनमें से इनमें से कर्मधारय समास किस शब्द में है? ऑप्शन ए है सज्जन, ऑप्शन बी क्या है यथाशक्ति, ऑप्शन सी है राजपुत्र और ऑप्शन डी क्या है त्रिनेत्र। कर्मधारय समास किस शब्द में है? तो सज्जन में कौन, सज्जन का अगर विग्रह करेंगे सत है जो जन, और ऑप्शन बी में क्या है यथाशक्ति, जहाँ पर यथा आ गया वो कौन सा समास हो गया? अव्ययीभाव समास। राजपुत्र राजा का पुत्र, त्रिनेत्र यानी तीन आ गया, संख्या आ गई तो कौन सा समास हो गया? द्विगु समास हो जाएगा। तो सज्जन, सत है जो जन यानी सज्जन में कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय समास। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। कन्यादान में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है बहुव्रीहि, ऑप्शन बी क्या है कर्मधारय, ऑप्शन सी है द्विगु समास और ऑप्शन डी क्या है तत्पुरुष। तो कन्यादान, कन्यादान का विग्रह करेंगे यानी कन्या का दान। ऑप्शन डी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर तत्पुरुष समास हो जाएगा इसमें। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से कर्मधारय समास किस शब्द में है? ऑप्शन ए क्या है चक्रपाणि, ऑप्शन बी है चतुर्युग, ऑप्शन सी क्या है नीलोत्पल और ऑप्शन डी क्या है भाई बहन। तो कर्मधारय समास की पहचान है क्या होती है? नीलोत्पल। नीलोत्पल में क्या हो जाएगी? नीला है जो उत्पल, तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा नीलोत्पल में? कर्मधारय समास। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। नवग्रह में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है तत्पुरुष समास और ऑप्शन सी क्या है द्वंद्व समास, ऑप्शन डी है कर्मधारय समास। तो नवग्रह, नव यानी नौ, संख्यावाची विशेषण आ गया ना, तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन ए द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। नील कमल में समास बताइए। नील कमल में क्या करना है? समास बताना है। ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है तत्पुरुष समास, ऑप्शन सी है कर्मधारय, ऑप्शन डी है बहुव्रीहि। तो नील कलम, नील कमल, नील कलम का अगर हम विग्रह करेंगे तो क्या होगा? नीला है जो कमल, है ना, तो ऑप्शन ए ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। कर्मधारय समास इसमें होगा। नीलकमल में कौन सा समास हुआ? कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। महापुरुष में समास बताइए। ऑप्शन ए है बहुव्रीहि, ऑप्शन बी कर्मधारय, ऑप्शन सी तत्पुरुष और ऑप्शन डी क्या है अव्ययीभाव। महापुरुष, महान है जो पुरुष। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा कर्मधारय समास। इसमें आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
हानि लाभ में आप कौन सा समास मानेंगे? ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है बहुव्रीहि और ऑप्शन सी क्या है तत्पुरुष और ऑप्शन डी है द्वंद्व समास। तो हानि लाभ बीच में क्या आ गया है? योजक चिन्ह आ गया है। कौन सा समास हो जाएगा? द्वंद्व समास। हानि लाभ का विग्रह करेंगे क्या होगा? हानि और लाभ। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित सूचियों को सुमेलित कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ दिया है पहले में सामसिक शब्द और दूसरी सूची में दिया है समास का नाम। तो पहली सूची में क्या दिया है? युधिष्ठिर। युधिष्ठिर का मिलान करना है हमें किससे हो जाएगा? युद्ध में स्थिर, यानी ऑप्शन बी। और आजन में आजन में कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययी भाव। पंचवटी पंचवटी में कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास। दसानन दसानन में कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तो पहले का क्या था? युधिष्ठिर, यानी कि युधिष्ठिर यानी युद्ध में स्थिर। तो तत्पुरुष पहला ये हो जाएगा। आजन्म में कौन सा? अव्ययी भाव। दूसरा और पंचवटी में सी वाला और दसानन में डी वाला। तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा? युधिष्ठिर से क्या था? तीसरा वाला। तीसरा वाला किस ऑप्शन में दिया गया है हमारा? सी ऑप्शन में दिया गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next question पर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिफला में समास बताइए। ऑप्शन ए है द्वंद्व, ऑप्शन बी है बहुव्रीहि, ऑप्शन सी क्या है तत्पुरुष, ऑप्शन डी है द्विगु समास। त्रिफला तो तीन आ गया ना, इसमें कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। पाठशाला में समास बताइए। ऑप्शन ए है अव्ययी भाव, ऑप्शन बी द्वंद्व, ऑप्शन सी तत्पुरुष, ऑप्शन डी क्या है बहुव्रीहि। पाठशाला पढ़ने के लिए शाला, तो कौन सी समास हो जाएगा इसमें? ऑप्शन सी यानी तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। यथाशक्ति में कौन सा समास है? पहला अव्ययी भाव, ऑप्शन बी तत्पुरुष, ऑप्शन सी कर्मधारय, ऑप्शन डी क्या है बहुव्रीहि। तो यथाशक्ति जैसी शक्ति हो, तो कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययी भाव समास हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीणा पाणी में समास बताइए। ऑप्शन ए क्या है कर्मधारय, ऑप्शन बी तत्पुरुष, ऑप्शन सी बहुव्रीहि, ऑप्शन डी क्या है द्विगु समास। तो वीणा पाणी का विग्रह करेंगे क्या होगा? वीणा है पाणी में जिसके, अर्थात सरस्वती। कौन सा समास हो जाएगा इसमें? बहुव्रीहि यानी option number C. Next question पर बढ़ते हैं हम।
निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही है? हमें युग्म बताना है कौन सा सही होगा इसमें। ऑप्शन ए में क्या कह रहा है? कार्य क्षेत्र तत्पुरुष, और ऑप्शन बी ऑप्शन बी में कह रहा है हमारा कि पंचवटी में क्या है? बहुव्रीहि, ऑप्शन सी है चक्रपाणि तत्पुरुष, और ऑप्शन डी क्या है? त्रिनेत्र द्विगु समास। तो ऑप्शन ए में क्या दिया था? कार्य क्षेत्र, तो कार्य के लिए क्षेत्र तो तत्पुरुष सही हो जाएगा इसका, सही पूछ रहा है इसमें, तो सही तो इसमें ये वाला हो जाएगा कि त्रिनेत्र में कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन डी द्विगु समास हो जाएगा, तीन है नेत्र जिसके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ऑप्शन इसमें क्या है क्वेश्चन? घनश्याम में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है तत्पुरुष, ऑप्शन बी क्या है कर्मधारय, ऑप्शन सी क्या है बहुव्रीहि, ऑप्शन डी है द्विगु समास। तो घनश्याम, घनश्याम का अगर हम विग्रह करेंगे तो क्या होगा? घन के समान श्याम, तो घन के समान श्याम यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। घनश्याम में कौन सा समास हुआ? कर्मधारय समास। भयाक्रांत में कौन सा समास है? ऑप्शन ए क्या है? षष्ठी तत्पुरुष, षष्ठी तत्पुरुष, ऑप्शन बी है तृतीय तत्पुरुष, ऑप्शन सी क्या है पंचमी तत्पुरुष, और ऑप्शन डी क्या है इनमें से कोई नहीं। तो भयाक्रांत, भय से आक्रांत, तो या भय का आक्रांत, ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। गृह प्रवेश में समास बताइए। ऑप्शन ए क्या है? अधिकरण तत्पुरुष, और ऑप्शन बी है नम तत्पुरुष, और ऑप्शन सी है अलोक तत्पुरुष, ऑप्शन डी क्या है षष्ठी तत्पुरुष। तो गृह प्रवेश का विग्रह करेंगे क्या होगा? गृह में प्रवेश, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। पाप पुण्य में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है द्वंद्व समास, ऑप्शन बी है द्विगु समास, ऑप्शन सी क्या है कर्मधारय, ऑप्शन डी है तत्पुरुष। तो पाप पुण्य, पाप पुण्य के बीच में क्या आ गया है? एक योजक चिन्ह आ गया है इसमें, तो कौन सा समास हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। चौराहा में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए क्या है? द्विगु समास, ऑप्शन बी है द्वंद्व समास, और ऑप्शन सी क्या है बहुव्रीहि, ऑप्शन डी है तत्पुरुष। चौराहा यानी चार राहों का समूह, कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। गिरिधर में समास बताइए। ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है बहुव्रीहि, ऑप्शन सी क्या है तत्पुरुष, और ऑप्शन डी क्या है कर्मधारय समास। तो गिरिधर में समास हो जाएगा बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
परीक्षा उपयोगी में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए है तत्पुरुष समास, ऑप्शन बी क्या है बहुव्रीहि, और ऑप्शन सी क्या है अव्ययी भाव, ऑप्शन डी क्या है कर्मधारय। तो परीक्षा उपयोगी, परीक्षा के लिए उपयोगी, ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। मृगनयनी में समास बताइए। ऑप्शन ए है बहुव्रीहि और ऑप्शन बी क्या है द्विगु समास, ऑप्शन सी है कर्मधारय और ऑप्शन डी क्या है तत्पुरुष समास। तो मृगनयनी का अगर हम विग्रह करेंगे तो क्या होगा? मृग के जैसी नयनी, तो कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी कर्मधारय समास हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। नीलोत्पल में समास बताइए। ऑप्शन ए है तत्पुरुष, ऑप्शन बी क्या है बहुव्रीहि, ऑप्शन सी क्या है अव्यय भाव, ऑप्शन डी क्या है कर्मधारय। नीलोत्पल में कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय समास। नीला है उत्पल जिसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। रसोई घर में समास बताइए। ऑप्शन ए क्या है संप्रदान तत्पुरुष, और ऑप्शन बी बता रहे हैं इसमें संबंध तत्पुरुष, और ऑप्शन सी क्या है तृतीया तत्पुरुष, और ऑप्शन डी है अधिकरण तत्पुरुष। तो रसोई, रसोई घर क्या क्या होगा अगर हम विग्रह करेंगे? रसोई के लिए घर, यानी ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा संप्रदान तत्पुरुष हो जाएगा रसोई घर में। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। अनुरूप में समास बताइए। ऑप्शन ए क्या है तत्पुरुष, ऑप्शन बी क्या है कर्मधारय, और ऑप्शन सी क्या है अव्यय भाव, ऑप्शन डी क्या है बहुव्रीहि। अनुरूप, अनुरूप का अगर हम विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा? जैसा यानी रूप के योग्य। अनुरूप का विग्रह करने पे क्या हो जाएगा? रूप के योग्य, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। उपकूल में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए क्या है अव्ययीभाव, ऑप्शन बी है द्वंद्व, ऑप्शन सी है तत्पुरुष, ऑप्शन डी क्या है कर्मधारय। उपकूल में कौन सा समास हो जाएगा? <clears throat> उपकूल में समास हो जाएगा इसमें अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। चंद्रमुखी में समास बताइए। चंद्रमुखी में समास बताने के लिए ऑप्शन ए क्या है बहुव्रीहि, और ऑप्शन बी है तत्पुरुष, और ऑप्शन सी क्या है कर्मधारय, ऑप्शन डी है द्विगु समास। तो चंद्रमुख चंद्रमुखी में कौन सा समास हो जाए? कर्मधारय समास।
चंद्र के समान मुख, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। <clears throat> अठन्नी में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए है द्वंद्व समास, ऑप्शन बी क्या है तत्पुरुष, ऑप्शन सी है कर्मधारय, ऑप्शन डी है द्विगु समास। तो अठन्नी, अठन्नी का हमें समास विग्रह करना होगा। कौन सा समास हो जाएगा इसमें? ऑप्शन डी, यानी आठ आया है ना यहाँ पे अठन्नी के लिए, तो आठ जहाँ यानी संख्यावाचक जहाँ विशेषण आ जाए तो वहाँ कौन सा समास हो जाता है? द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम। आकाशवाणी में समास बताइए। ऑप्शन ए क्या है? तत्पुरुष समास, ऑप्शन बी बहुव्रीहि, ऑप्शन सी क्या है? द्वंद्व, और ऑप्शन डी क्या है? कर्मधारय। तो आकाशवाणी, आकाश से वाणी, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास। अनुचित में समास बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑप्शन ए है अव्ययीभाव, ऑप्शन बी क्या है? तत्पुरुष, ऑप्शन सी है बहुव्रीहि और ऑप्शन डी क्या है? द्वंद्व। तो अनुचित में समास बताना है। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम। प्रेमातुर में समास बताइए। ऑप्शन ए बहुव्रीहि, ऑप्शन बी कर्मधारय, ऑप्शन सी तत्पुरुष, ऑप्शन डी क्या? अव्ययीभाव। प्रेमातुर, प्रेमातुर का विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्रेम के लिए आतुर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से असत्य कथन छांटिए। ऑप्शन ए है दोपहर में दोपहर में द्विगु समास है। ऑप्शन बी क्या है? चंद्रशेखर में बहुव्रीहि समास है। आजन्म में अव्ययीभाव समास है और नीलोत्पल में द्वंद्व समास। यही गलती हो गई है इसमें। असत्य कथन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी, नीलोत्पल में कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय, ना कि द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। त्रिनेत्र में समास होगा। ऑप्शन ए क्या है? बहुव्रीहि, ऑप्शन बी है द्विगु और ऑप्शन सी क्या है? द्वंद्व, ऑप्शन डी है कर्मधारय। तो त्रिनेत्र में हमें क्या करना है? समास बताना है। तो तीन नेत्र हों जिसके, यानी कौन सा समास हो जाएगा इसमें? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है समास दो पदों के मेल से बनता है और ऑप्शन बी क्या है? ऑप्शन बी है समास दो या अधिक पदों के मेल से बनता है और ऑप्शन सी क्या है? समास और संधि में कोई अंतर नहीं होता है। ऑप्शन डी है समास दो या अधिक पदों के विकार रहित मेल से बनता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। नरोत्तम में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए है कर्मधारय, ऑप्शन बी है बहुव्रीहि, ऑप्शन सी क्या है तत्पुरुष, ऑप्शन डी है अव्ययीभाव। नरोत्तम, नरोत्तम का अगर हम विग्रह करेंगे तो क्या होगा? नरोत्तम, नरों में है जो उत्तम यानी कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। भरण पोषण में समास बताइए। ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है कर्मधारय, ऑप्शन सी द्वंद्व, ऑप्शन डी तत्पुरुष। तो भरण पोषण, भरण और पोषण बीच में क्या है? योजक चिन्ह है। कौन सा समास हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। पंचांग में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए द्विगु समास, ऑप्शन बी द्वंद्व, ऑप्शन सी बहुव्रीहि, ऑप्शन डी तत्पुरुष। तो पंचांग पांच आ गया है, जहां पर संख्यावाचक विशेषण हो जाए कौन सा समास हो जाता है? द्विगु समास। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित सूचियों को सुमेलित करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। सूची वन में दिया है सामसिक शब्द, सूची दो में दिए हैं समास का नाम। तो नव नव युवक, नवयुवक, नवयुवक में कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय समास। और दिगंबर, दिगंबर में दिस, यानी दिशा ही है जिसके अंबर, तो कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि। राम लक्ष्मण में कौन सा समास हो जाएगा? द्वंद्व। त्रिवेणी में कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास। तो ऑप्शन ए का क्या था? कर्मधारय यानी चौथा ऑप्शन था, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। विधानसभा में तत्पुरुष का कौन सा भेद है? ऑप्शन ए है कर्म तत्पुरुष, ऑप्शन बी है संप्रदान तत्पुरुष, ऑप्शन सी क्या है करण तत्पुरुष, ऑप्शन डी है संबंध तत्पुरुष। तो विधान के लिए सभा, <clears throat> तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसमें? ऑप्शन बी संप्रदान तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आमरण में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है अव्ययी भाव, ऑप्शन बी है तत्पुरुष, ऑप्शन सी क्या है कर्मधारय, ऑप्शन डी क्या है बहुव्रीहि। तो आमरण में क्या आ गया? आ, आ से क्या मतलब पता चल रहा है हमें? इसमें कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययी भाव समास हो जाएगा। ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। राग द्वेष में समास है। ऑप्शन ए है बहुव्रीहि, ऑप्शन बी है द्विगु, ऑप्शन सी क्या है द्वंद्व और ऑप्शन डी क्या है कर्मधारय। राग द्वेष बीच में क्या है? एक योजक चिन्ह है, ठीक है, राग और द्वेष, तो कौन सा समास हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम। हरिशंकर में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए है द्विगु समास और ऑप्शन बी क्या है द्वंद्व, ऑप्शन सी है बहुव्रीहि, ऑप्शन डी क्या है तत्पुरुष। तो हरिशंकर में कौन सा समास हो जाएगा?
द्वंद्व समास हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अष्टाध्यायी में समास है। ऑप्शन ए है द्वंद्व, ऑप्शन बी क्या है? कर्मधारय, ऑप्शन सी है द्विगु, ऑप्शन डी क्या है? बहुव्रीहि। अष्टाध्यायी यानी आठ अध्याय, यानी आठ आ गया है, कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन सी द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। चतुर्भुज में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए है द्विगु, ऑप्शन बी है बहुव्रीहि, ऑप्शन सी क्या है? अव्ययीभाव, ऑप्शन डी है कर्मधारय। तो चतुर्भुज में चार भुजाओं वाला या चार भुजाओं का समूह कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन ए द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। प्रत्येक में समास है। ऑप्शन ए है अव्ययीभाव, ऑप्शन बी है तत्पुरुष, ऑप्शन सी क्या है? कर्मधारय, ऑप्शन डी है द्विगु समास। तो प्रत्येक, प्रति एक कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययीभाव समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजकुमारी में समास होगा। ऑप्शन ए है कर्म तत्पुरुष, ऑप्शन बी है संबंध तत्पुरुष, ऑप्शन सी है करण तत्पुरुष और ऑप्शन डी क्या है? संप्रदान तत्पुरुष। तो राजा की कुमारी, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा संबंध तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। घुड़सवार में कौन सा समास होगा? ऑप्शन ए है अव्ययीभाव, ऑप्शन बी है तत्पुरुष और ऑप्शन सी क्या है? बहुव्रीहि, ऑप्शन डी है कर्मधारय। तो घुड़सवार में कौन सा समास हो जाएगा? घुड़सवार में समास हो जाएगा तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे टॉप फिफ्टी क्वेश्चन समास के। वीडियो अगर अच्छा लगा हो आपको तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने किसी स्टडी ग्रुप में भी शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।